हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं Sadhna Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करने वाली हूँ Gupt Navratri की। हमारी जो दस महाविद्याओं की आराधना होती है, तो प्रतिदिन आप सुनेंगे Gupt Navratri की जो देवी, जिस देवी की जिस दिन पूजा होगी उनकी कथा के बारे में। क्योंकि दोस्तों, कथा वो चीज़ है जो आपको बताती है कि देवी चरित्र क्या है, देवी ने इस स्वरूप में आ, किस लिए अवतार लिया था, या फिर जो दस महाविद्याएं हैं उनका कार्य क्या है, हमारे जीवन में उनका महत्व क्या है। और दोस्तों, नौ दिनों के अनुसार मैं अलग-अलग उपाय बताऊंगी और विश्वास से कहती हूँ कि इन नौ दिनों के अनुसार अगर आप नौ उपाय कर लेते हैं तो नवरात्रि बीतते बीतते एक बहुत ही सुखद आपको अनुभव होगा। तो हर दिन कथा के अंत में आपको उपाय भी बताऊंगी। तो विशेष है वीडियो, मेरी समझ से आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि मेरा प्रयास यही है दोस्तों कि इन नौ दिनों में आप अपनी बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा पा लें। तो प्रत्येक दिन मैं कुछ विशेष आपके लिए उस देवी से जुड़ा हुआ, उस महाविद्या से जुड़ा हुआ आपको बताने वाली हूँ। अब चलिए दोस्तों, कथा श्रवण करते हैं। और ये जो उपाय मैं बताने जा रही हूँ वो आप सुबह शाम कभी भी किसी भी समय कर सकते हैं। अब बात आती है कि इसमें व्रत रखना अनिवार्य है या नहीं। तो दोस्तों, बिल्कुल व्रत रखना अनिवार्य नहीं है, लेकिन अगर आप नवरात्रि में कोई भी साधना Gupt Navratri में कर रहे हैं तो आपको तीन बातों का ध्यान रखना होगा। ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा, लहसुन प्याज और तामसी चीज़ों से बच करके रहना होगा, और तीसरी चीज़ है कि नवरात्रि में झूठ, कपट या किसी को गलत किसी के साथ व्यवहार करना, इन सब बातों से बच के रहिए। फिर आप हर काम कर सकते हैं, हर उपाय कर सकते हैं, हर पूजा कर सकते हैं, हर कथा का श्रवण कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों, श्री गणेश जी का ध्यान ली करिए और माता काली की कथा सुनिए। देखिए, दस महाविद्याओं में माँ काली का प्रथम स्वरूप है। माँ काली जी का स्वरूप अत्यंत विकराल है और अत्यंत ही देखने में डरावना है, परंतु जितना डरावना स्वरूप है उतना ही माँ मंगल करती हैं। माँ काली का ये स्वरूप असुरों का नाश करने वाला है। यदि कोई व्यक्ति Gupt Navratri के दौरान माँ काली की पूजा करता है तो उस व्यक्ति के सामने किसी भी आसुरी शक्ति का प्रभाव नहीं पड़ता है, या फिर कहें तो आसुरी शक्ति का नाश हो जाता है। माँ काली की पूजा करने वाले भक्त को यश मिलता है, जय की प्राप्ति होती है, समस्त सांसारिक बाधाएं खत्म हो जाती हैं। माँ काली, माँ चामुंडा की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में हर प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। माँ के एक हाथ में खड़ग और दूसरे हाथ में त्रिशूल, तीसरे हाथ में कटा हुआ सिर होता है। माँ दुर्गा ने रक्त बीज नाम के असुर का वध करने के लिए काली का रूप धारण किया था। दस महाविद्याओं में माँ काली का प्रथम स्वरूप है। Gupt Navratri के प्रथम दिन माँ काली की आराधना की जाती है।
जो लोग तंत्र शक्तियां प्राप्त करना चाहते हैं उन्हें Gupt Navratri के पहले दिन विशेष रूप से माँ काली की पूजा करना चाहिए। इसके अलावा माँ काली की आराधना साधना करने से तंत्र बाधाओं से मुक्ति मिलती है, यानी कि जो लोग भूत प्रेत इस तरह की समस्याओं से बंधे रहते हैं उनको मुक्ति मिलती है। जो लोग शत्रुओं से बहुत ज़्यादा परेशान हैं उन्हें भी Gupt Navratri के प्रथम दिन माँ काली की आराधना करना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति हर प्रकार के बाधाओं से मुक्त हो जाता है। माँ काली की पूजा करने से अकाल मृत्यु का भय समाप्त हो जाता है। Gupt Navratri में दो तरीके से माँ काली की पूजा होती है। जो लोग तांत्रिक विद्या हासिल करना चाहते हैं वो लोग इस दिन माँ काली की तंत्र विद्या द्वारा उपासना करते हैं, लेकिन जो लोग सात्विक रूप से माँ की पूजा करते हैं वो सामान्य तरीके से माँ काली की उपासना करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं माँ काली की सामान्य उपासना। देखिए दोस्तों, आपके घर में माँ काली की या माँ दुर्गा की जो भी फोटो हो, आप बहुत ही प्रेम से माँ काली को हो सके तो लौंग की माला पहनाइएगा। ग्यारह लौंग को धागे में बांधकर उनकी माला पहनाइएगा। धूप दीप अक्षत नैवेद्य फूल जो भी चीज़ें हमें मिल सके वो चढ़ाइएगा। आज माँ को गुड़ का भोग अर्पित करिएगा, इससे शनि जनित पीड़ा से मुक्ति मिलती है। शनिवार का दिन भी है तो बहुत ही ज़्यादा उपयुक्त है। तो पूजा विधि में विशेष बातें यही करना है। अब एक चीज़ मैं आपको बताऊंगी उपाय जो कि शाम के टाइम आपको करना है। बिल्कुल शाम के टाइम आप इस उपाय को करिएगा, इससे जो है बहुत ही ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। लेकिन उससे पहले कुछ विशेष चीज़ हम जान जाते हैं, जैसे कि विशेष है कथाएं। इन कथा को श्रवण करना जरूरी है कि माने ये अवतार, माने ये स्वरूप लिया क्यों, क्यों लिया माने ये स्वरूप, ये जानेंगे। चलिए दोस्तों, Gupt Navratri के पहले दिन माँ काली की साधना करने से व्यक्ति के जीवन में हर तरह के कष्ट बाधाएं दूर हो जाती हैं। माँ काली का यह स्वरूप वैभव देने वाला तथा सुख संपन्नता देने वाला है। माँ के इस स्वरूप की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में अभय की प्राप्ति होती है तथा हर तरह की बाधा और भय से व्यक्ति को मुक्ति मिलती है। माँ काली की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में चमत्कार पर चमत्कार होता है और व्यक्ति उन चमत्कारों को देखकर अपने जीवन को कृतार्थ महसूस करता है। माँ काली की पूजा करने से व्यक्ति के जीवन में हर प्रकार के कष्ट संकट दूर होते हैं। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार दारुक नाम के राक्षस ने ब्रह्मा जी को प्रसन्न करके उनसे वरदान प्राप्त कर देवताओं और ब्राह्मणों को प्रताड़ित करना शुरू कर दिया और स्वर्गलोक पर कब्जा कर लिया। इसके बाद सभी देवता और भगवान विष्णु ने माता से आराधना शुरू की। सभी देवता और भगवान विष्णु ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी ने सभी देवताओं को बताया कि इस दुष्ट का संहार एक स्त्री ही कर सकती है। जिसके बाद सभी देवता भगवान शिव के पास गए और उन्होंने भगवान शिव को सभी बात बताई।
जिसके बाद भगवान शिव ने माता पार्वती की ओर देखा। माता पार्वती इस पर मुस्कराई, अपना एक अंश भगवान शिव में प्रवाहित कर दिया, जिसके बाद भगवान शिव के कंठ से विष से उसे अपना अंश आकार धारण किया, जिसके बाद भगवान शिव ने अपना तीसरा नेत्र खोल दिया। उनके इस नेत्र से विकराल रूप वाली माँ काली उत्पन्न हुई। माँ काली के ललाट और तीसरा नेत्र चंद्र नेत्र देखकर माँ काली के भयंकर तीन विशाल नेत्र बन गए और यह रूप देखकर देवता एवं सिद्ध लोग भागने लगे। जिसके बाद माँ काली का दारुक और उसकी सेना के साथ भयंकर युद्ध हुआ। माँ काली ने सभी का वध कर दिया, लेकिन माँ काली का क्रोध शांत नहीं हुआ और माँ काली के इस क्रोध से संसार भी जलने लगा, जिसके कारण भगवान शिव ने एक बालक रूपी रूप धारण किया और शमशान में जाकर लेटकर रोने लगे। जिसके बाद माँ काली उन्हें देखकर मोहित हो गई। उसके बाद माँ काली ने बालक रूपी भगवान शिव को अपने गले से लगाकर अपना दूध पिलाया, जिससे उनका क्रोध शांत हो गया। तो दोस्तों, ये थी नवरात्रि, Gupt Navratri के प्रथम दिन हमारी प्रथम महाविद्या, जिनके बारे में जानना समझना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। अब चलिए सुन लेते हैं माँ काली की आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, हम सब उतारे तेरी आरती। तेरे भक्त जनों पे माता भीड़ पड़ी है भारी, दानव दल पर टूट पड़ो माँ करके सिंह सवारी। सौ सौ सिंहों पे तुझसे तू बलशाली, दस दस भुजाओं वाली, दुखियों के दुखड़े निवारती। मैया हम सब उतारे तेरी आरती। माँ बेटे का है इस जग में बड़ा ही निर्मल नाता, पूत कपूत सुने हैं पर न माता सुनी कुमाता। सब पर करुणा बरसाने वाली, अमृत बरसाने वाली, दुखियों के दुखड़े निवारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। नहीं मांगते धन और दौलत, ना चांदी ना सोना, हम तो मांगे माँ तेरे मन में एक छोटा सा कोना। सबकी बिगड़ी बनाने वाली, लाज बचाने वाली, सतियों के सत्य को सवारती। ओ मैया हम सब उतारे तेरी आरती। अम्बे तू है जगदम्बे काली, जय दुर्गे खप्पर वाली, तेरे ही गुण गावे भारती। दोस्तों, ये था माँ काली या फिर नवरात्रि के प्रथम दिन की प्रथम महाविद्या की कथा आरती समेत। उम्मीद करती हूँ कथा आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अब चलिए जान लेते हैं आज का विशेष उपाय।
दोस्तों, आज जो है आपको विशेष करना है, किसी भी देवी जी के मंदिर में जाना है। ध्यान से सुन लीजिए, किसी भी देवी दुर्गा के मंदिर में जाना है। अगर काली मंदिर हो तो सोने पे सुहागा है दोस्तों। आप चले जाइए आटे का दीपक लेकर के और आटे का दीपक लीजिए और उस दीपक में आपको तिल का तेल भरना है। तिल का तेल भरिए, थोड़ा सा काला तिल डालिए और दो मुखा दीपक, आटे के दीपक को दो मुखा जलाइए, यानी कि क्रॉस वाली बाती डालिए, दो मुखा दीपक आप जलाइए और माँ से अपनी कामना पूर्ण होने की प्रार्थना करिएगा। ये उपाय बहुत ही अचूक अमोघ है और कल फिर जानेंगे दूसरी महाविद्या के लिए क्या करना है। बस करते जाइए, ये नौ दिन सिद्ध होते हैं दोस्तों। इसमें अगर थोड़ा सा प्रयास हो जाए तो हमारे काम पूर्ण होने लगते हैं। बस हमें सात्विक तरीके से इस उपाय को करना है और कोई भी तांत्रिक क्रिया क्रिया नहीं करना है, न सुनना है। तो इस बात को जान करके और आगे बढ़ना है। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। एक और विशेष बात बता देती हूँ दोस्तों कि आज रात को जो है मैं लाइव आने वाली हूँ, रात को नौ बजे। उम्मीद करती हूँ कि आप अपना कीमती टाइम निकाल कर ज़रूर आएंगे। चलिए अब मैं मिलती हूँ अन्य वीडियो में। धन्यवाद। हर हर महादेव।